Hi student, today our subject is Hindi, okay? Part 2. Today we are learn Anki Matra, okay? Next, अभी हम Anki Matra के शब्द देखते हैं, okay? First one क्या है? अन्डा, उसे इंगलिश में क्या बोलते हैं? Next, बंदर, याने मंकी, इसमें क्या रहते हैं? जो शब्द रहते हैं, उसके उपर क्या रहते हैं? अन्ली डॉट, उसे क्या बोलते हैं? अन्ग की मात्रा, थर्ड, हन्स, हन्स, फोर्थ, शंक, शंक, विप्फन, जन्दा, ओके? चटा, कंगन, कंगन, सेवन्थ, अंगूर, अंगूर, और यह अठ्वा है, पंखा, पंखा, ओके? इस तरह से मारे हमने अग्की मात्रा के शब्द देखते हैं, वेविस के हां पर्चित देते हैं, प्रश्न पहला, चित्र देखो और पढ़ो, सुरां स्टूडन, आई स्टीक यह सम् पिच्चर, ओके? तब को क्या करना है? यहां यह जो पिच्चर स्टिक किया है, उससे हमे चित्र देखना है और पढ़ना है, मतलब, फर्स्ट वन कौनसा है? कौनसा पिच्चर दिखरा है स्टूडन, अंडा, कौनसा याने एक, तो अंडा के से पढ़ेंगे? अको, अंकी मात्रा, डा, अंडा, यहां क्या किया है, डॉट, ओके? नेक्स्ट वन, बंदर, कौनसा पि थर्डवन कौनसा पिच्चर दिखरा है स्टूडन, हन्स, ख को, अंकी मात्रा, हन्स, ओके? नेक्स्ट, प्रश्न दूसरा, शब्द बनाओ, तो स्टूडन, शब्द बनाओ इसमें कह रहता है, यह जो प्लस रहता है न, यह निकाल के आपको शब्द बनाना है, ओके? श, जमा, उंकी मात्रा, जमा, ख, शं, ख, दूसरा, ज, जमा, उंकी मात्रा, जमा, डगो, आकी मात्रा, जंडा थर्डवन क जमा अंकी मात्रा जमा ग जमा न कंग न फोर्थ वन अ जमा अंकी मात्रा जमा गू जमा र अंगू र अंगूर याने ग्रेप्स पाच्वा है प जमा अंकी मात्रा जमा खा पंखा याने फैन प्रश्न तिसरा कौनसा है देखो और लिखो So now student मैंने यहां कुछ शब्द लिखे वही आपको देखके नीचे नीचे की लाइन में लिखना है पहला कौनसा है हन्स दुसरा जंडा तिसरा पंखा प्रश्न चाओ था जोड़ो इसमें कही रहता है student जो same same शब्द रहते हैं मतलब यहां एक line रहते हैं और यहां एक line रहते हैं इस line में जो शब्द रहते हैं वही इस line में आगे पीछे शब्द रहते हैं में इसे क्या करना है match the following यानि जोडना है तो पहला कुण सा है शंक शंक यहाँ शब्द कुण सा यहाँ यहाँ तो मैंने क्या किया उसे जोड़ा आपको क्या करना है हो stick लेके अच्छी से आपको यह जोडना है जो same same शब्द second one कुण सा है अंडा अंडा यह शब्द यहाँ का यहाँ है तो मैंने क्या किया उसे जोइन किया third कंगन कंगन यह शब्द यहाँ है तो मैंने क्या किया उसे जोइन किया fourth one है हंस हंस यह शब्द यहाँ है तो मैंने क्या किया उसे match किया पेर किया 5th one is punk, punk है शब्द कहाँ है, या याने pan, punk है याने प्यान तो मैंने क्या किया, जोडा Now students, इस तरह से हमारों अंकी मातरा के शब्द हो चुक है और वर्कशिप भी सॉल्व करके हो चुक है So now student आपको अच्छी तरह से इसका प्रैक्टिस करना है Write in your notebook two times Okay, thank you